जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं 12103 Pune Lucknow Jn सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफ़र किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। यह ट्रेन पुणे जंक्शन और लखनऊ जंक्शन स्टेशन के बीच मंगलवार को चलती है। ट्रेन 11 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 1475 किलोमीटर की दूरी लगभग 27 घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड 56 किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको कैटरिंग यानी खान पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में second AC, third AC, sleeper class और सामान्य कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूं। यह ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले पुणे जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट दौंड कॉर्ड लाइन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट कोपरगांव स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन तीन मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट मनमाड़ जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट भुसावल जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट खंडवा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात ग्यारह बजकर आठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट इटारसी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट भोपाल जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह तीन बजकर पैंतीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट बीना जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट वीरांगना लक्ष्मीबाई जंक्शन झांसी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन आठ मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट उरई स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह नौ बजकर आठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट कानपुर सेंट्रल स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां और आखिरी हॉल्ट लखनऊ जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है।
दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। इसलिए किराए की जानकारी के लिए आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे Instagram पर फॉलो करना न भूलें। मेरा Instagram अकाउंट है totaltraininfo. आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।